Hello friends, welcome to another video. नौसेना में कई प्रकार के युद्धपोत, पनडुब्बियां और विमान होते हैं। उनका संचालन, उनकी देखरेख अधिकारियों व नाविकों की एक टीम द्वारा किया जाता है। इस टीम को जल सेना या नौसेना का नाम दिया गया है। नौसेना में senior secondary recruit S S R एक गैर तकनीकी और जनरल ड्यूटी नाविकों की एक भर्ती होती है। इसकी क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू होती है और इसे सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट भी कहते हैं। टेन प्लस टू करने के बाद एस एस आर navy में भर्ती किए जाते हैं। एस एस आर की भर्ती प्रोसेस के बारे में एक वीडियो बनाया जा चुका है और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। भर्ती के बाद एस एस आर को I N S Chilka में बाईस वीक्स की ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाता है। वहां पर उन्हें बेसिक ट्रेनिंग दी जाती है। navy के एटमॉस्फेयर में, navy के माहौल में डाला जाता है। उन्हें morning P T, parade, drill, swimming, sports वगैरह सब चीज की ट्रेनिंग दी जाती है। उन्हें यूनिफॉर्मिटी, नेशनल इंटीग्रेशन, पैट्रियटिज्म और सर्विस रूल के बारे में डिटेल में सिखाया जाता है। ट्रेनिंग के बाद ब्रांच अलोकेशन की जाती है और ये ब्रांच और ट्रेड ही एस एस आर नाविकों का वर्क प्रोफाइल और कैरियर प्रोफाइल निर्धारित करता है। आइए जानते हैं कि I N S Chilka में बाईस वीक्स जब पूरे हो जाते हैं तो आगे ट्रेड अलोकेशन या ब्रांच अलोकेशन का क्या प्रोसेस होता है। navy में कई तरह के ट्रेड्स हैं, जैसे seaman, communication, mechanical engineer, electrical, aviation branch, logistic branch और मेडिकल ब्रांच। navy में ये ट्रेड और ये ब्रांचें सभी बराबर हैं और सभी में सैलरी एस एस आर को बराबर सैलरी दी जाती है। काम सिर्फ थोड़ा अलग अलग होता है, अदरवाइज सभी नाविक ही कहलाए जाते हैं। navy में कोई भी ब्रांच अलॉट की जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सारी ब्रांचें इक्वल हैं, सारी ब्रांचों का काम navy का काम है। पहले से मन में नहीं सोचना कि मुझे ये ब्रांच अच्छी लगनी चाहिए, मुझे ये ब्रांच मिलनी चाहिए या मैं ये इस ब्रांच में जाऊंगा, नहीं, वो डिपेंड करता है कि आपको कौन सी ब्रांच अलोकेट की जाएगी। इसलिए पहले से ही मन में ये बैठा लेना है कि all branches are equal. Branch allocation के प्रोसीजर में उससे पहले ये बताना जरूरी है कि ट्रेनिंग के दौरान दो एग्जामिनेशन होते हैं, एक मिड टर्म एग्जामिनेशन होता है, एक फाइनल एग्जामिनेशन होता है। अब ये एग्जाम किस चीज़ के होते हैं? बाईस वीक्स में जो भी उनको नाविकों को सिखाया जाता है, सारी नेवल टर्मिनोलॉजीज जैसे शिप और सबमरीन के टाइप्स, स्मॉल आर्म्स के types, gunnery, equipments, boat work, rope work, ये सारी चीज़ें सिखाई जाती है। इनका फिर एक थ्योरेटिकल एग्जामिनेशन होता है। इसके साथ बाईस वीक्स में एकेडमिक्स की पढ़ाई भी करवाई जाती है। उसमें इंग्लिश, मैथमेटिक्स, साइंस के सब्जेक्ट होते हैं और उनके भी साथ साथ में एग्जामिनेशन होते हैं। तो मिड टर्म और फाइनल एग्जामिनेशन कंडक्ट किए जाते हैं ऑन कंप्लीशन ऑफ ट्रेनिंग।
एग्जाम पूरा हो जाने के बाद एक बायोडाटा फॉर्म भरा जाता है सभी कैंडिडेट से। उसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन देनी होती है आपको, आपने अपने टेक्निकल क्वालिफिकेशन देनी होती है और आपको अपनी एक चॉइस ट्रेड ब्रांच देनी होती है। जो ट्रेनिंग का लास्ट डे होता है उस दिन आपकी पासिंग आउट परेड होती है। आपको सुबह पासिंग आउट परेड के लिए बुलाया जाएगा in the morning seven o'clock. Number two dress में आपकी परेड होगी और इस पासिंग आउट परेड में सभी ट्रेनी, सभी एस एस आर भाग लेंगे जिनका पासिंग आउट परेड होना है, जिनको आज उनका लास्ट डे ट्रेनिंग का है। Passing out parade number two dress में होगी। इसके पश्चात अवार्ड सेरेमनी होगी। इस अवार्ड सेरेमनी में first, second, third in aggregate best trainee जो पहली पोजीशन पर है, सेकंड ट्रेनी और थर्ड ट्रेनी, इनको अवार्ड दिए जाएंगे। जिन ट्रेनी ने स्पोर्ट्स में, स्विमिंग वगैरह में और बाकी स्पोर्ट्स में अच्छा परफॉर्मेंस दिया है उन्हें अवार्ड दिया जाएगा। बेस्ट गार्ड कमांडर ट्रेनीज को अवार्ड दिया जाएगा। बेस्ट म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में किसी ने अच्छा परफॉर्म किया और सीखा है उसे अवार्ड दिया जाएगा। First in seamanship, first in rope work, first in communication, first in mechanical और इलेक्ट्रिकल सब्जेक्ट्स, इन सब में उनको प्राइज दिया जाएगा। इस तरह से बेस्ट इंस्ट्रक्टर और बेस्ट हाउस इंचार्ज के अवार्ड भी जो वहाँ पर आपके ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर हैं उनको ये अवार्ड दिए जाए। और इस पासिंग आउट परेड के पश्चात I N S Chilka के कमांडिंग ऑफिसर सभी ट्रेनिंग्स को संबोधित करेंगे। ड्यूरिंग ट्रेनिंग उनकी अचीवमेंट्स बताई जाएंगी और उनको आगे भविष्य में शुभकामनाएं दी जाएंगी। इसके पश्चात पासिंग आउट परेड की सेरेमनी जो है समाप्त हो जाएगी। उसके बाद लंच ब्रेक के बाद दोपहर चार बजे करीब सभी ट्रेनिंग्स को स्पोर्ट्स रिग में बुलाया जाएगा उसी परेड ग्राउंड में, और वहां पर ब्रांच एलोकेशन और ट्रेड एलोकेशन की कार्रवाई शुरू होगी। ब्रांच एलोकेशन के बारे में जो फाइनल रिजल्ट है बन चुके होंगे। इस ब्रांच एलोकेशन में training commander, division chief petty officers, house incharges और स्पोर्ट्स इंचार्जेस सभी एक कमेटी बनाकर सभी के लिए ब्रांच एलोकेशन का कार्य करते हैं। जितने भी प्राइज विनर्स हैं उनको दी गई चॉइस जो उन्होंने फॉर्म में भरी थी वो दे दी जाती है। जितने भी प्राइज विनर्स हैं, ऑल ट्रेनीज जिन्होंने एग्रीगेट अस्सी परसेंट से ऊपर एक फाइनल एग्जाम में मार्क्स हासिल किए होते हैं उन्हें भी चॉइस ट्रेड जो है वो दिया जाता है। बाकी ट्रेनी बचे उनको विभिन्न प्रकार के ट्रेड्स में बांटा जाता है। किसी को सीमेंट में भेजा जाएगा, किसी को कम्युनिकेशन में, किसी को मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, किसी को इलेक्ट्रिकल में, किसी को लॉजिस्टिक, किसी को मेडिकल, इस तरह से उनको ग्रुप ग्रुपिंग कर दी जाएगी। सभी को जो भी ट्रेड अलॉटेड किया जाएगा वो सभी को एक्सेप्ट करना होगा। वहाँ पर कोई if and what का कोई सवाल पैदा नहीं होता है। इसलिए पहले से ही माइंड में ये रखना है कि navy में सभी ट्रेड बराबर के हैं, सभी में बराबर सैलरी मिलेगी। वर्क थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है लेकिन सभी नाविक होते हैं। इसलिए अपने माइंड सेट को पहले से ही आपने स्थिर रखना है ताकि आपको जो भी ट्रेड अलोकेट होता है उसके ऊपर फिर आपने हौसले को बुलंद रखना है और नौसेना की सेवा आपने अपने पूरे डेडिकेशन के साथ करनी है। यह है ब्रांच एलोकेशन का प्रोसीजर जो I N S Chilka में पासिंग आउट परेड के दिन होता है। उसके पश्चात नेक्स्ट डे सभी ट्रेनीज को ग्रुप बनाकर ट्रेन के द्वारा I N S Chilka station से डिपार्ट किया जाता है वेरियस ट्रेनिंग एस्टेब्लिशमेंट के लिए। navy में कई ट्रेनिंग स्कूल हैं ब्रांच वाइज, वहां पर उनको डिपार्ट किया जाता है। तो ये थी चिल्का में पासिंग आउट परेड और ब्रांच एलोकेशन के बारे में विस्तृत जानकारी। अगला वीडियो आ रहा है indian navy में एस एस आर को क्या सैलरी मिलती है और कौन कौन सी प्रमोशन मिलती है, ये अगला वीडियो आ रहा है navy S S R salary and promotion. बहुत अच्छा वीडियो होगा, तो please keep on watching. Thank you.